हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए आज की इस क्लास को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हम लोग previous वाले लेक्चर में, जो कि लेक्चर नंबर थर्टीन, वो वाले लेक्चर में हम लोग बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर किए थे, जिसमें हम लोग रेजोल्यूशन ऑफ फोर्स के बारे में पढ़े थे और उस पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को भी सॉल्व किए थे। तो दोस्तों, आज की इस लेक्चर में हम लोग what is moment of force के बारे में पढ़ेंगे, जिसे हम torque के नाम से भी जानते हैं, और ये कितने तरह का होता है उसके बारे में भी पढ़ेंगे, और इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग को यह समझना है कि what is momentum of force. Momentum force है क्या? तो the momentum of force is the turning effect produced by the force on a body is known as momentum of force. देखिए दोस्तों, मोमेंटम ऑफ फोर्स क्या है? तो मोमेंटम ऑफ फोर्स सिंपल सी भाषा में यही हम कह सकते हैं कि किसी भी फोर्स के कारण, किसी भी फोर्स के कारण या किसी भी फोर्स के द्वारा किसी बॉडी में टर्निंग इफेक्ट को उत्पन्न करना ही मोमेंटम ऑफ फोर्स कहलाता है। इसको और एक्सप्लेन करते हैं दोस्तों। मान लीजिए कोई वस्तु है और उसमें हम फोर्स लगाए और मेरे उस फोर्स के कारण उसमें टर्निंग इफेक्ट आ गया। कहने का मतलब है कि वह वस्तु अपने एक्सिस पर घूमने लगा या फिर रोटेट करने लगा, तो उसी को दोस्तों मोमेंटम ऑफ फोर्स कहते हैं। इसका दोस्तों दैनिक जीवन में क्या क्या यूज है, तो जैसा डोर को खुलना, दरवाज़ा खुलना दोस्तों, नट का कसना, या फिर कार का जो हैंडल होता है दोस्तों वो ईजिली हम लोग घुमाते हैं, वो सब मोमेंटम ऑफ फोर्स के कारण ही होता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, अब हम एग्जाम्पल को और अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं ताकि आपको मोमेंटम ऑफ फोर्स और अच्छे से क्लियर हो जाए। तो जैसा कि दोस्तों हम लोग डिफिनेशन से क्या पढ़े थे कि किसी भी बॉडी पर अगर हम अपने फोर्स के कारण उसमें टर्निंग इफेक्ट ले आए तो उसे मोमेंटम ऑफ फोर्स कहते हैं। तो देखिए दोस्तों, जैसा कि एक एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल में दोस्तों एक डोर है, मतलब डोर का दोस्तों ये एग्जाम्पल है जिसमें डोर के इस वाले साइड में एक लॉकर है। इस लॉकर पर दोस्तों हम फोर्स लगाकर या तो दरवाज़ा खोल सकते हैं या तो फिर दरवाज़ा को हम लोग बंद कर सकते हैं, या तो ओपन कर सकते हैं, नहीं तो फिर क्लोज कर सकते हैं। तो दोस्तों डिफिनीशन में भी यही कहा गया था कि किसी भी बॉडी पर हम अपने फोर्स के कारण उसमें टर्निंग इफेक्ट ले आए तो उसे मोमेंटम ऑफ फोर्स कहते हैं। तो जनरली दोस्तों हम इस डोर को अपने फोर्स के द्वारा इस बॉडी, कहने का मतलब इस डोर पर हम क्या ले आए, तो टर्निंग इफेक्ट ले आए। तो दोस्तों ये एक अच्छा एग्जाम्पल है मोमेंटम ऑफ फोर्स का। एक और इंपॉर्टेंट कंसेप्ट यह है दोस्तों कि कभी भी जो डोर का जो लॉकर होता है दोस्तों वो बीच में नहीं होता है, मतलब इस बीच में यहाँ पर नहीं होता है। क्यों? क्या आप जानते हैं ऐसा क्यों होता है?
चलिए हम बताते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि अगर जो जो डोर होता है, डोर का जो लॉकर होता है वो बीच में रहा तो इस वाले जो डोर का जो एक्सेस होता है, ये देखिए दोस्तों, कोई भी जो बॉडी होता है वो अपने पाइवट पॉइंट के अलोंग ही मूव करता है। पाइवट पॉइंट कहने का मतलब यह होता है दोस्तों कि एक फिक्स पॉइंट है जिस पर कोई भी बॉडी रोटेट करे। तो कोई भी बॉडी दोस्तों अपने पाइवट पॉइंट के एक्सिस के अलोंग ही मूव करता है। तो ये पाइवट पॉइंट और डोर के लॉकर के बीच का दोस्तों जो डिस्टेंस हो जाएगा यह कम हो जाएगा। और आप बात याद रखें कि अगर डिस्टेंस कम हुआ तो फोर्स ज़्यादा लगता है। तो इसलिए दोस्तों अगर ये डिस्टेंस कम हो जाएगा तो हमको दरवाज़ा खोलने में ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा। तो हमको ज़्यादा फोर्स ना लगाना पड़े इसलिए जो डोर का लॉकर होता है उसे हम किनारे रखते हैं ताकि डिस्टेंस बढ़ जाए। अगर डिस्टेंस बढ़ जाएगा तो फिर हम लोग को फोर्स कम लगाना पड़ता है। आई होप दोस्तों ये एग्जांपल क्लियर हो गया होगा। चलिए दोस्तों एक और एग्जांपल लेते हैं। ये दोस्तों कार का हैंडल है, ये दोस्तों कार का हैंडल है। इसमें दोस्तों देख सकते हैं कि कार के हैंडल के बीच का जो डिस्टेंस होता है दोस्तों, ये जो यहाँ से लेकर यहाँ तक डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस है दोस्तों। तो हम जैसा कि डोर में होता है दोस्तों कि डिस्टेंस ज़्यादा रहता है तो फोर्स कम लगाना पड़ता है, तो कार के हैंडल में भी सेम चीज़ होता है। कार का हैंडल जितना बड़ा रहेगा उतना हमको कम फोर्स लगाना पड़ेगा। आप बात नोटिस किए होंगे दोस्तों कि अगर आप कार के हैंडल को निकाल दीजिए तब आप कार के जो हैंडल होता है उसे आप मूव करने की कोशिश करिए तो यकीनन आपसे मूव नहीं हो पाएगा। क्यों? क्योंकि उसके बीच का जो दोस्तों डिस्टेंस होता है वो बहुत ही कम हो जाता है। अगर दोस्तों डिस्टेंस कम हुआ तो फोर्स ज़्यादा लगाना पड़ेगा। तो कार के हैंडल निकाल देने से उसके बीच का डिस्टेंस, डिस्टेंस इतना कम हो जाता है कि हमें बहुत ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ता है। इसलिए दोस्तों हाँ, एक बात और आप नोटिस किए होंगे कि जो ट्रक होता है, ट्रक का जो हैंडल होता है दोस्तों वो बहुत ही बड़ा होता है। क्यों? अगर कार के साइज का हैंडल अगर हम ट्रक में फिट कर दें तो ट्रक को मोड़ने के लिए ट्रक का जो ड्राइवर होता है उसे बहुत सारा फोर्स लगाना पड़ेगा। तो इसी फोर्स लगाने से बचने के लिए जो ट्रक के, ट्रक जो कंपनी जो ट्रक बनाती है वो सारे कंपनी ट्रक के जो हैंडल होता है उसे बिग बनाते हैं या फिर बड़ा बनाते हैं, ताकि उसमें अगर बड़ा हैंडल रहेगा तो जो डिस्टेंस रहता है वो बढ़ जाएगा। अगर डिस्टेंस बढ़ जाएगा तो फिर फोर्स कम लगाना पड़ेगा ताकि उसे आसानी से फिर ट्रक इजीली मूव हो सकता है। तो दोस्तों आपको यह कार वाला हैंडल भी समझ में आ गया होगा। अब देखिए दोस्तों एक तो और बात यह है कि एक देखिए एक और एग्जांपल यह है कि एक रिंच है, इसे हम रिंच कहते हैं दोस्तों, और ये एक दोस्तों नट है, ये एक नट है। हम लोग दोस्तों जनरली नट को कसने के लिए जो रिंच होता है इसे हम लोग इस यहाँ पर पकड़ते हैं। थोड़ा सा हम अपना कलर को चेंज कर लेते हैं दोस्तों।
जनरली दोस्तों हम लोग इस यहाँ पर पकड़ते हैं, क्यों इस डायरेक्शन में पकड़ते हैं? ताकि जो रिंच का जो नट होता है, नट के जो पाइवट पॉइंट से, जो पाइवट पॉइंट है, इससे हमारा जो डिस्टेंस है वो काफ़ी बढ़ जाए। अगर दोस्तों डिस्टेंस बढ़ जाएगा तो हमें फोर्स कम लगाना पड़ेगा। कभी दोस्तों अगर आपको ये एग्जाम्पल समझ में नहीं आया तो आप दोस्तों एक काम करिएगा, आप जो रिंच होता है दोस्तों आप उसे यहाँ पर पकड़ कर, यहाँ पर पकड़ के आप घुमाने का कोशिश करिएगा और नट को कसने का कोशिश करिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा तभी यह नट कसेगा। तो इसी फोर्स को हम लोग लगाने से बचने के लिए हम लोग इस, इस यहाँ पर पकड़ते हैं ताकि डिस्टेंस बढ़ेगा तो फोर्स कम हम लोगों को लगाना पड़ेगा। तो I hope दोस्तों ये तीनों एग्जाम्पल आप लोग को अच्छा से समझ में आ गया होगा। और भी बहुत प्रकार का दोस्तों एग्जाम्पल होता है, जैसे साइकिल का चलना, और भी तरह तरह का एग्जाम्पल है दोस्तों जो कि मोमेंटम फोर्स को दर्शाता है। फिलहाल हम लोग दोस्तों तीन एग्जाम्पल से अच्छे से समझ गए होंगे कि क्या होता है मोमेंटम ऑफ फोर्स और क्या उसका यूज है दैनिक जीवन में। अब दोस्तों मोमेंटम फोर्स को सूचित किससे करते हैं और इसके फार्मूला क्या होता है। तो जनरली दोस्तों मोमेंटम ऑफ फोर्स को हम एम से सूचित करते हैं और इसका जो फार्मूला होता है दोस्तों कि एम बराबर क्या होता है दोस्तों कि एम बराबर होता है फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। यहाँ पर दोस्तों product of force and perpendicular distance, जिसको हम मोमेंटम ऑफ फोर्स को एम से डिनोटेट करते हैं, बता चुका हूँ मैं दोस्तों। और जो मोमेंटम ऑफ फोर्स का जो यूनिट होता है दोस्तों वह न्यूटन मीटर होता है, जिसे हम जूल भी कहते हैं। अब दोस्तों मोमेंटम ऑफ फोर्स में हम बताया कि डायरेक्शन होता है अपने एक्सिस का लॉन्ग, तो जाहिर सी बात दोस्तों डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों है तो इसका वेक्टर क्वांटिटी होगा। तो दोस्तों यह वेक्टर क्वांटिटी है, it's have a direction and magnitude. अब दोस्तों मोमेंटम ऑफ फोर्स कितने तरह का होता है, तो जनरली दोस्तों मोमेंटम ऑफ फोर्स दो तरह का होता है, एक clockwise momentum of force and anti clockwise momentum. Clockwise momentum में क्या होता है दोस्तों कि the momentum of force whose effect is in clockwise direction then it is known as clockwise momentum. कहने का मतलब यह दोस्तों कि हम अगर किसी वस्तु पर फोर्स लगाए और उस फोर्स के इफेक्ट के कारण उसका जो डायरेक्शन होगा दोस्तों वो क्लॉकवाइज में हो गया, तो उसे हम दोस्तों क्लॉकवाइज मोमेंटम ऑफ फोर्स कहते हैं। और अगर हम किसी फोर्स के कारण आ, किसी वस्तु का डायरेक्शन अगर हम एंटी क्लॉकवाइज कर दिए तो उसे हम दोस्तों एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट कहते हैं। दोस्तों एक बात नोट करने का बात यह है दोस्तों कि जब क्लॉकवाइज मोमेंट होता है दोस्तों, जो क्लॉकवाइज मोमेंट होता है वो हर हमेशा निगेटिव होता है और जो एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट होता है वो हर हमेशा पॉजिटिव होता है। यह बात अपने दिमाग में दोस्तों आप बैठा लें, ये आपको बहुत आगे काम देगा। अब दोस्तों कुछ एग्जाम्पल है, आ, हम एग्जाम्पल से समझते हैं और इसके आगे हम न्यूमेरिकल भी सॉल्व करेंगे। मान लीजिए दोस्तों कि एक मेरे पास यह है जिसे हम रूलर कहते हैं या फिर स्केल कहते हैं, और इस रूलर या स्केल को बैलेंस किया गया है फलक्रम, जो ये जो आपको ट्रायंगल नज़र आ रहा है दोस्तों, इसे हम फलक्रम कहते हैं।
फलक्रम से एग्जैक्ट 20 सेंटीमीटर की दूरी पर राइट साइड के डायरेक्शन में हम लोग एक वस्तु को लटकाया है जिसका वेट है दोस्तों 20 ग्राम फोर्स। और फलक्रम से राइट सॉरी दोस्तों लेफ्ट साइड के डायरेक्शन में हम लोग एक 15 ग्राम फोर्स का वजन लटकाए हुए हैं जिसका डायरेक्शन है दोस्तों 30 ग्राम सेंटीमीटर लेफ्ट साइड के डायरेक्शन में दोस्तों। अब दोस्तों इसका जो डायरेक्शन होगा दोस्तों ये तो इधर पटी ये जाएगा, नहीं तो फिर ये इस डायरेक्शन में घूमेगा। तो दोस्तों हमको इसको कुछ नहीं करना है, हमको मोमेंटम ऑफ फोर्स इस वस्तु का निकालना है जो 20 ग्राम ऑफ फोर्स है, और momentum of force 15 gram force का भी निकालना है। दोस्तों दोनों का मोमेंटम ऑफ फोर्स निकालना है कि क्या आएगा। तो दोस्तों एक पॉइंट यहाँ पर मैं लिखा हुआ कि जब भी कोई वेट क्लॉकवाइज घुमाए तो मोमेंटम ऑफ फोर्स निगेटिव होता है। हम बताया दोस्तों types of momentum of force में कि क्लॉकवाइज मोमेंटम ऑफ फोर्स हमेशा निगेटिव होता है। तो दोस्तों ये जो वेट है, अगर मान लीजिए दोस्तों यह वेट के कारण अगर इस डायरेक्शन में घूमे तो ये क्या होगा दोस्तों, ये इस डायरेक्शन में दोस्तों क्लॉकवाइज डायरेक्शन है ये, तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन होगा तो दोस्तों हम क्या बोले थे कि माइनस साइन होता है। अगर इस वस्तु के कारण यह अगर इस डायरेक्शन में घूमे तो इसे हम क्या बोलेंगे, पॉजिटिव, पॉजिटिव इसे हम कहते हैं क्योंकि यह एंटी क्लॉकवाइज है। तो कुछ दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, बस मोमेंटम ऑफ फोर्स लिखना है। मोमेंटम ऑफ फोर्स का क्या फार्मूला बताया था दोस्तों कि force into perpendicular distance, force को हम लोग एफ से सूचित करते हैं और परपेंडिकुलर डिस्टेंस को दोस्तों हम लोग एल से सूचित करते हैं। तो फोर्स कितना दोस्तों, ये 20 ग्राम ऑफ फोर्स है, जो वस्तु का जो वजन है इसी को हम फोर्स कहते हैं दोस्तों, जो कि 20 है। और जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है दोस्तों यह फलक्रम से कितनी दूरी पर है, तो यह 20 सेंटीमीटर की दूरी पर। यह दोस्तों क्या हो गया आपका डिस्टेंस हो गया। तो 20 इंटू ट्वेंटी दोस्तों four hundred gram four centimetre, जिसका साइन होगा दोस्तों निगेटिव। अब दोस्तों जब भी कोई वेट एंटी क्लॉकवाइज घुमाए तो मोमेंटम ऑफ फोर्स क्या होगा दोस्तों, पॉजिटिव होता है। तो, तो मोमेंटम ऑफ फोर्स क्या होगा दोस्तों, एफ गुने एल, और एफ कितना दोस्तों फिफ्टीन ग्राम ऑफ फोर्स है, और एल कितना दोस्तों कि ये कितना दूरी पर है दोस्तों, तो तीस सेंटीमीटर की दूरी पर है, तो ये हो गया तीस सेंटीमीटर। तो फिफ्टीन इंटू तीस कितना हो गया दोस्तों, तो one hundred five hundred gram force centimetre, जो कि साइन कैसा होगा दोस्तों, तो यह पॉजिटिव होगा। तो आई होप दोस्तों आपका मोमेंटम ऑफ फोर्स निकालने का कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब दोस्तों एक और प्रश्न ले लेते हैं। देखिए दोस्तों यह प्रश्न में आपको डायरेक्शन फाइंड करना है कि डायरेक्शन क्या होगा। आपका फिगर दोस्तों इस तरह से दिया हुआ है, ध्यान से देख लीजिए दोस्तों, यह फिगर है आपका। इस फिगर का दोस्तों जो सॉरी दोस्तों यह जो स्केल या रूलर का जो दोस्तों लेंथ है वो हंड्रेड सेंटीमीटर है।
और जो फलक्रम है दोस्तों वो एग्जैक्ट पन सॉरी दोस्तों 15 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है। कहने का मतलब है दोस्तों कि जो रूलर है उसके एग्जैक्ट सेंटर में फलक्रम रखा हुआ है। फलक्रम से दोस्तों राइट साइड के डायरेक्शन में दोस्तों दो वस्तु लटकाया गया है, जिसका एक वस्तु का जो वजन है दोस्तों वह टेन ग्राम फोर्स है और दूसरा वस्तु का जो वजन है दोस्तों वह ट्वेंटी ग्राम फोर्स है। और इसका दोस्तों जो डायरेक्शन है, हमें इंक को थोड़ा चेंज कर लेता हूँ। इसका दोस्तों जो डायरेक्शन है, पहला का डायरेक्शन है दोस्तों देखिए टेन सेंटीमीटर और दूसरा वस्तु का जो दूरी है दोस्तों वह तीस सेंटीमीटर की दूरी पर वह दूसरा वस्तु रखा गया है। अब दोस्तों जो फलक्रम है उसके जस्ट लेफ्ट साइड के डायरेक्शन की ओर एक ठो और हम वस्तु लटकाए हुए जिसका वजन है दोस्तों यह टेन ग्राम फोर्स और जो कि कितने डिस्टेंस पर है दोस्तों को ट्वेंटी सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है। तो दोस्तों हमको इसका डायरेक्शन निकालना है कि किस डायरेक्शन की ओर घूमेगा। तो जनरली दोस्तों हम लोग अभी भी बता सकते हैं कि इधर टेन ग्राम है और ट्वेंटी ग्राम है, तो ये हो गया दोस्तों टेन प्लस ट्वेंटी यानी कि थर्टी, और इधर दोस्तों कितना है तो इधर टेन ही है, तो ये तो दोस्तों जनरली इसी डायरेक्शन में घूमेगा। लेकिन दोस्तों हमको ऐसे नहीं बताना है, हम लोग को इसको सॉल्व करके प्रॉपर वे में एक्सप्लेन करके बताना है कि इसका डायरेक्ट कितने डायरेक्शन होगा या कितना मोमेंटम ऑफ फोर्स होगा, ये सब बारे में हम निकालना है दोस्तों। तो पहले चलिए दोस्तों इसको हम लोग अब सॉल्व करते हैं। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का सबसे आसान तरीका यह है दोस्तों कि पहले जितना क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जितना फोर्स है या जितना वस्तु है पहले आप उससे रिजॉल्व कर लीजिए। फिर दोस्तों जो एंटी क्लॉकवाइज कहने का मतलब जो लेफ्ट साइड में जितना वस्तु लटका हुआ है उसे आप रिजॉल्व कर लीजिए। तो पहले हम दोस्तों क्लॉकवाइज का रिजॉल्व कर लेते हैं। तो क्लॉकवाइज में पहला वस्तु कितना है दोस्तों, तो टेन ग्राम फोर्स। यहाँ पर देखिए दोस्तों ये टेन ग्राम फोर्स है, तो टेन ग्राम फोर्स को पहले हम सॉल्व करते हैं। तो इसका दोस्तों कितना होगा मोमेंटम ऑफ फोर्स, तो एफ गुने एल, तो एफ कितना दोस्तों टेन है, यहाँ पर ध्यान से टेन है। और कितने डिस्टेंस पे पहला वस्तु है, तो ये भी टेन सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर है। तो टेन इंटू टेन दोस्तों कर लेंगे, कितना आ जाएगा minus hundred gram four centimetre. अब दोस्तों दूसरा वस्तु का मोमेंटम ऑफ फोर्स निकालते हैं। तो दूसरा वस्तु का जो वजन है दोस्तों कितना है, तो ट्वेंटी ग्राम फोर्स, और यह भी कितने डिस्टेंस पर है, तो यह थर्टी यानी कि तीस सेंटीमीटर की दूरी पर है। तो बीस गुने तीस कर देंगे दोस्तों तो कितना आ जाएगा minus six hundred gram force centimetre. अब दोस्तों हम टोटल निकाल लेंगे इस डायरेक्शन का टोटल मोमेंटम ऑफ फोर्स कितना हुआ। तो हम माइनस सौ इंटू माइनस सॉरी दोस्तों माइनस सौ माइनस सिक्स हंड्रेड इसको हम सॉल्व करेंगे दोस्तों आ जाएगा माइनस में seven hundred gram force centimetre. तो आपका ये आ गया दोस्तों क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मोमेंटम ऑफ फोर्स। अब दोस्तों हम टोटल एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मोमेंटम ऑफ फोर्स को फाइंड करेंगे। तो उसके लिए दोस्तों क्या करना है, तो इसमें देखिए दोस्तों, इसमें देखिए दोस्तों यह जो टेन ग्राम ऑफ फोर्स है इसका मोमेंटम ऑफ फोर्स निकालेंगे। तो इसका एफ गुण एल होता है, एफ कितना है दोस्तों तो टेन है, और एल कितना है दोस्तों तो यह ट्वेंटी सेंटीमीटर है। तो यहाँ पर हो जाएगा ट्वेंटी इंटू टेन हो जाएगा कितना दोस्तों two hundred gram force plus centimetre. तो और इसका जो साइन होगा दोस्तों वो पॉजिटिव होगा, क्यों? क्योंकि यह इस डायरेक्शन में है, यह एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है। अगर इस डायरेक्शन में होता है दोस्तों तो साइन हम जनरली पॉजिटिव लेते हैं। अब दोस्तों इसका डायरेक्शन फाइंड करना है। तो दोस्तों ये जो इतना आया माइनस सेवन हंड्रेड, हम इसको और इतना को हम लोग प्लस कर देंगे। तो देखिए दोस्तों ये माइनस में सेवन हंड्रेड है और प्लस में टू हंड्रेड है, तो इसको सॉल्व करके कितना आएगा दोस्तों, तो minus five hundred gram force centimetre. तो हम दोस्तों बताए थे कि अगर साइन माइनस हो तो हम क्या सोचेंगे कि जो डायरेक्शन है वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है। तो देखिए दोस्तों minus sign indicate the direction is clockwise. करने का मतलब दोस्तों क्या है कि यह इसी डायरेक्शन में घूमेगा, क्योंकि ये जो साइन आया है दोस्तों वो निगेटिव आया है। तो आई होप दोस्तों यह प्रश्न आपको क्लियर हो गया होगा बहुत ही अच्छे से। अब दोस्तों एक कंसेप्ट है दोस्तों कि if the any body are in equilibrium that means net momentum of force zero. कहने का मतलब है दोस्तों कि कोई भी बॉडी इक्विलिब्रियम कंडीशन में कब होता है, जब उसका net momentum of force zero होता है। आसान भाषा में समझिए दोस्तों कि आ, कोई भी बॉडी इक्विलिब्रियम कंडीशन में तब होगा जब उस पर कोई फोर्स काम नहीं करेगा, तभी वह इक्विलिब्रियम कंडीशन में आ, कहते कहते हैं दोस्तों। तो जब net momentum of force zero हो गया तो sum of clockwise momentum of force बराबर होगा दोस्तों sum of anti clockwise momentum of force के। तो उसको कहने का मतलब क्या है दोस्तों कि अगर क्लॉकवाइज मोमेंटम ऑफ फोर्स बराबर है anti clockwise momentum of force के सम के, तो जो रूलर है दोस्तों वो क्या है, तो रूलर जनरल बात है दोस्तों बैलेंस होगा, तभी ना ये दोनों ये वाला और ये वाला बराबर है, तो रूलर क्या है, बैलेंस है। तो यह दोस्तों आपको इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, इसे आप याद रखिएगा कि कोई भी बॉडी इक्विलिब्रियम कंडीशन में तब होता है जब उस पर कोई फोर्स काम नहीं कर रहा हो, और जो क्लॉकवाइज मोमेंटम ऑफ फोर्स होता है उसके सम के बराबर होता है anti clockwise momentum of force का सम। और एक और, और बात कि रूलर जब होता है वैसा कंडीशन आता है तब रूलर बैलेंस मोड में रहता है। तो दोस्तों एक प्रश्न है इसी के रिलेटेड, दिए गए फिगर में आपको रूलर इक्विलिब्रियम कंडीशन में है तो आपका डब्लू को फाइंड करना है। कहने का मतलब दोस्तों एक वेट है उसको फाइंड करना है। देखिए दोस्तों फिगर आपका ऐसा है और इसे आपको फाइंड करना है। तो चलिए हम इसे फाइंड करते हैं। देखिए दोस्तों ये जो स्केल है वो भी आपको दोस्तों हंड्रेड सेंटीमीटर का स्केल है, जिसको रूलर बोलते हैं, ये हंड्रेड सेंटीमीटर है। और एग्जैक्ट दोस्तों सेंटर ऑफ रूलर पर एक फलक्रम हम लगा दिया है जिसको एग्जैक्ट फिफ्टीन सेंटीमीटर पर है यह। अब दोस्तों फिर सेंटर ऑफ रूलर से लेफ्ट साइड के डायरेक्शन की ओर हम टेन ग्राम ऑफ फोर्स का वस्तु एक लटका दिया है जो कि बीस सेंटीमीटर की दूरी पर है। और फलक्रम से हम डब्लू वेट का एक वस्तु लटका दी है जिसका वेट है डब्लू, जो कि कितने डायरेक्शन में है, तो वो तीस सेंटीमीटर के डायरेक्शन पर है। अब दोस्तों मोमेंटम ऑफ फोर्स हमको निकालना है। पहले तो हम दोस्तों क्लॉकवाइज डायरेक्शन का मोमेंटम ऑफ फोर्स निकाल लेंगे, फिर दोस्तों हम anti clockwise momentum of force निकाल लेंगे और इस दोनों को हम दोस्तों बराबर कर देंगे तो डब्लू आराम से फाइंड हो जाएगा। और ये सब के बराबर क्यों करेंगे, क्योंकि जो रूलर है, ये रूलर ये कौन सा कंडीशन में है दोस्तों, तो इक्विलिब्रियम कंडीशन में। और इक्विलिब्रियम कंडीशन में होता तो क्या होता है दोस्तों, ये वाला पॉइंट दोस्तों आपको याद होगा, ये वाला पॉइंट कि sum of clockwise momentum of force is equal to sum of anti clockwise momentum of force. तो जनरली दोस्तों एफ इंटू एल होता है, तो ये होगा डब्लू फोर्स, और डिस्टेंस कितना होगा दोस्तों, तो तीस, तो डब्लू इंटू तीस हो गया दोस्तों तीस, सॉरी दोस्तों डब्लू इंटू तीस हो गया। अब momentum of force anti clockwise निकाल लेंगे दोस्तों, तो एफ इंटू एल, एफ कितना है दोस्तों, तो टेन, और एल कितना है दोस्तों ट्वेंटी, तो ये हो गया दोस्तों आपको two hundred gram force centimetre. अब दोस्तों अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कि यह इक्विलिब्रियम कंडीशन में है तो यह ये बराबर होगा, तो जिसे हम सॉल्व करके six point six six gram force per centimetre निकाल लेंगे, जो कि इसका डब्ल्यू का वैल्यू हो जाएगा दोस्तों। तो ये भी दोस्तों आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों एक और क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब दोस्तों एक आपको वेट है जो कि ट्वेंटी ग्राम ऑफ फोर्स है, जो कि रूलर के तीस सेंटीमीटर की दूरी पर लटका हुआ है, और जो रूलर है दोस्तों वह आपका हंड्रेड सेंटीमीटर का है। लेकिन दोस्तों इसमें जो फलक्रम है वो सेंटर ऑफ द रूलर पर नहीं है। आप दोस्तों एक बात याद रखिएगा कि फलक्रम कहीं भी हो, फलक्रम या तो यहाँ पर हो या यहाँ पर हो या यहाँ पर हो, कहीं पर भी फलक्रम हो, लेकिन जो मास ऑफ रूलर है, कहने का मतलब जो रूलर का जो वेट है वो हर हमेशा सेंटर पर ही रहेगा। तो आई होप दोस्तों यह बात आपको समझ में आ गया होगा। तो अब दोस्तों चलिए दोस्तों अब इसको सॉल्व करते हैं। देखिए दोस्तों ये जो फलक्रम है यह इस रूलर के इस डायरेक्शन से सत्तर सेंटीमीटर की दूरी पर है। ये जो डायरेक्शन है दोस्तों ये कितना है, सत्तर सेंटीमीटर है, और रूलर जो है वो तीस सेंटीमीटर के डायरेक्शन पे ये साइड है, लेफ्ट साइड के डायरेक्शन से। अब दोस्तों जो तीस है उसी तीस के दम देखिए दोस्तों क्वेश्चन में क्या है कि एंड ऑफ शॉर्टर आर्म, कहने मतलब कि छोर पर, मतलब कि स्केल के छोर पर हम एक ट्वेंटी ग्राम फोर्स को हम लटकाए हुए हैं, तो दम लास्ट एंड पर लटकाए हुए हैं, जिसे हम अंतिम छोर भी कहते हैं। तो वो ट्वेंटी ग्राम ऑफ फोर्स को हम लटका दिए दोस्तों यहाँ पर ही, जो कि कितने डिस्टेंस पर है, तो तीस सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर है। कहाँ से, तो फलक्रम से। और जो वेट होता है दोस्तों वो तो सेंटर में ही लाइज करेगा। तो मान लीजिए दोस्तों ये इसका जो है डब्लू, ये वेट है जो कि कितने डिस्टेंस पर होगा, तो यहाँ से यहाँ तक दोस्तों तीस है, और जो आ, मास का जो आ, मास होता है दोस्तों रूलर का, वो तो सेंटर पर ही लाइज करेगा, कहने मतलब कि 50 सेंटीमीटर पर। तो यह डिस्टेंस कितना आ गया, तो 50 माइनस थर्टी, यानी कहने का मतलब कि 20। 50 में से अगर हम 30 घटाएंगे दोस्तों तो 20 आ जाएगा। तो यानी कि जो 20 सेंटीमीटर की दूरी पर हम इसका आ, मास का रूलर, सॉरी दोस्तों रूलर का मास एक्ट कर रहा होगा। और जो कि रूलर है वो क्या है दोस्तों, बैलेंस मोड में है, ये आपको क्वेश्चन से कहा गया है। तो दोस्तों कुछ नहीं करना दोस्तों, जब रूलर ही बैलेंस है तो sum of clockwise moment of force is equal to sum of anti clockwise momentum of force. M O F का दोस्तों मतलब होता है moment of force, यह शॉर्ट फॉर्म है दोस्तों, इसे देखकर आपको घबराना नहीं दोस्तों, ये शॉर्ट फॉर्म हम लिखे हैं यहाँ पर ही। तो दोस्तों sum of clockwise momentum of force कितना है दोस्तों, तो सम ऑफ क्लॉकवाइज करने का मतलब इस डायरेक्शन में, तो यह दोस्तों आपका डब्लू है, फोर्स है, और डिस्टेंस कितना है दोस्तों, 20 है, तो डब्लू इंटू ट्वेंटी हो गया दोस्तों। अब देखिए दोस्तों ये दोस्तों एंटी क्लॉकवाइज है, तो पहले एंटी क्लॉकवाइज निकाल लेते हैं। तो ये दोस्तों कितना है, 20 है, और ये दोस्तों 30 है, तो ये हो गया दोस्तों ट्वेंटी इंटू तीस। तो अब बताइए दोस्तों ये कितना हो जाएगा दोस्तों, तीस इंटू बीस करेंगे तो ये हो जाएगा दोस्तों सिक्स हंड्रेड, और सिक्स हंड्रेड हो जाएगा, जिससे हम अगर ट्वेंटी से भाग देंगे दोस्तों, क्योंकि दोस्तों ये इधर गुना में है, इधर जाएगा तो भागा में आ जाएगा, तो सिक्स हंड्रेड भागा बीस तो कितना हो जाएगा दोस्तों, एक जीरो से एक जीरो घरे गया, और यह बीस से साठ कटेगा तीस बार में, तो ये जो आ जाएगा दोस्तों डब्लू बराबर, इसका मैंने वेट बराबर ये हो जाएगा दोस्तों तीस ग्राम फोर्स, और यही डब्लू दोस्तों हो जाएगा दोस्तों क्या, तो मास ऑफ द रूलर, जो कि हो जाएगा दोस्तों तीस ग्राम फोर्स। तो ये हो जाएगा दोस्तों आपका आंसर। तो आपको ये भी प्रश्न अच्छे से समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वाले वीडियो में यहीं तक। आप, मैं आशा करता हूँ कि आपको इस वाला वीडियो में पढ़ाया गया सारा टॉपिक समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो सीरीज आपको अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे, तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें दोस्तों, फिर मिलेंगे अगले क्लास में। धन्यवाद।